Awakening with Brahma Kumaris.
Om Shanti. Awakening with Brahma Kumaris में आज फिर आप सबका स्वागत। परमात्मा को पहचानते पहचानते शायद अपनी पहचान और गहरी होती जा रही है। जब स्वदर्शन किया, यानी कि सुदर्शन चक्र घूमा और चारों युगों से हम घूमते आ रहे हैं कि मैं सतयुग में कहाँ थी, मैं यानी कि वो आत्मा जो बार बार परिवर्तित होती है, बार बार जन्म मरण के इस चक्र में आती है, तो सतयुग में हम कहाँ थे, फिर हम त्रेता में कहाँ गए, कैसे हम अपनी उस सोलह कलाओं से संपूर्ण एक परफेक्ट बीइंग थे और परफेक्ट वर्ल्ड में रह रहे थे, जो कि हमें आज तक नहीं पता था। हमने ये सोचा था कि सतयुग में भी अच्छाई और बुराई साथ साथ होती है, लेकिन ये समझ में आया कि एक ऐसा युग डेफिनेटली होता है, क्योंकि मन यही मानता था जहाँ complete perfection, complete peace exist करती होगी। इस सफ़र में चलते हुए सुदर्शन चक्र को देखते देखते हम पहुँचे थे द्वापर में, जहाँ से बदलाव शुरू हुआ था। अगर हम कहें कि मनुष्य जाति का, और हम देवता से मनुष्य तक जो उतरने की जर्नी थी उसको देख रहे थे। इसी बात को थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं। हर बार की तरह हमारे साथ हैं Brahma Kumari sister Shivani. Om Shanti.
Om Shanti.
It's an interesting story.
Very nice because it's our story.
और आ, हमने नहीं सुनी हुई थी ये स्टोरी, अपनी ही कहानी।
हाँ, लेकिन फिर भी सुनते हुए बहुत अच्छा लगता है। You know जैसे अपनी ही बात जिसको हम भूल गए थे, जब हमें फिर से कोई याद दिलाता है तो बहुत अच्छा लगता है सुन के।
हाँ, और हम कहते हैं हाँ ऐसा हुआ था, ऐसा भी हुआ होगा।
एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट होता है कि बहुत सारी चीज़ें हम जो आज दिन तक सुनते आ रहे थे, एक्सेप्ट करते आ रहे थे, लेकिन फिर भी क्वेश्चन मार्क होता था कि ऐसा हो सकता है क्या। You know when you to see कि कोई अष्टभुजाधारी है, कोई दस सिर के साथ है, कोई हवा में उड़ रहे हैं, कोई कुछ हो रहा है, आप सुनते भी थे, अच्छा भी लगता था, सुनाते भी थे, सब कुछ करते थे, एंड फिर भी one thought in the mind would always say, is this really possible?
hmm.
एक तरफ से हम कह रहे हैं देवताएं हैं, फिर हम उनको हिंसा करते हुए भी दिखा रहे हैं, इज़ इट पॉसिबल?
हाँ, उन्हें उनके साथ हमारे, वही मैं कहती हूँ कि बार बार कि उसको मारना पड़ता है, you know, बुराई के ऊपर जीतने के लिए, और हर बार कभी भी मन ये मानता नहीं था।
हाँ, और हमेशा दिखाया कि देवताओं को छोटी-छोटी बात पे इतना क्रोध आ रहा है।
हम्म।
सी देवताएं हम कह रहे थे तो दे वो परफेक्ट बीइंग्स, तो फिर हम दिखा रहे हैं कि किसी देवता की इतनी रानियाँ थी, कुछ you know, सो एवरीवेयर जो कैरेक्टर था जिस हर बात में वो देवी देवताएं थे, लेकिन जो चरित्र दिखाए जा रहे थे एक तरफ से सत्यता और वो सारी बातें भी, लेकिन बहुत सारी और चीज़ें जो दिखाई जा रही थी वो देवताई चरित्र नहीं था। देवताओं के अंदर ये युद्ध की, क्रोध की, या दूसरे से बदला लेने की, या अपने you know हक के लिए जेलसी की एंड लस्ट की, ये सारी बातें नहीं हो सकती थी।
जेलसी की।
सो समवेयर जब क्लैरिटी मिलती है और सत्यता पता चलती है तो सच में देवताएं कौन हैं, you know वो राइट पर्सपेक्टिव में देवी देवताएं समझ में आते हैं। आज तक हम देवी देवताओं की पूजा भी करते थे, महिमा भी करते थे, लेकिन साथ साथ बहुत सारी ऐसी बातें कह देते थे जो उनके लिए सत्य नहीं थी। तो वो सारी भ्रांतियाँ भी क्लियर होना, it's very beautiful.
It has been put into our head कि अ, देवी देवताएँ जो हैं वो आपकी इंस्पिरेशन है, आपके लिए एक एग्जाम्पल है।
Hmm, yes,
अब उसी में ही क्या होता था कि इतनी सारी स्टोरीज उनके साथ जुड़ी हैं, तो हम भी अपने आप को जस्टिफाई करते थे कि उस देवता ने भी ऐसा किया था, उसने भी ऐसा किया, उस देवी ने भी ऐसा किया, तो ठीक है फिर हमसे भी हो गया।
absolutely, right.
अच्छा, और फिर उनकी गलतियों का उनको फल मिलता भी दिखता था, तो हमने भी मान लिया कि चलो you know it's okay, it goes on and on. You know
Yeah, but yet at the same time आज कलयुग में भी, कलयुग में भी, कलयुग के एंड में भी हम सब जो आत्माएँ हैं, जो हमें, हम एक्सेप्ट करते हैं कि हम इम्प्योर हैं, हमारी पावर बहुत डिप्लीटेड है, लेकिन फिर भी कुछ एक को छोड़ के अगर आप मेजोरिटी सोसाइटी को देखो, हम ऐसे कर्म अभी भी नहीं कर रहे हैं जो देवी देवताओं को करते हुए दिखाए हैं। मतलब really we are not doing those kind of things.
hmm
हम किसी पर गुस्सा आने पर शस्त्र नहीं उठा लेंगे उसको you know attack करने के लिए, या कोई आपको नहीं मिलेगा जिसकी इतनी सारी रानियां हैं। तो हम कलयुग के एंड में भी ऐसा कर्म नहीं कर रहे हैं जो हमने सुना है कि वो सतयुग में कर रहे थे।
hmm
एंड हम आज मनुष्य आत्मा, जिसको कई बार हम आम भाषा में कहते हैं इसका चरित्र तो मनुष्य जैसा भी नहीं है, आज ये पशु जैसे बिहेव कर रहे हैं, लेकिन फिर भी आज भी हमारा चरित्र वो देवी देवताओं की जो कहानियों में दिखाया जाता है उनसे बेटर है।
hmm
आज भी हम किसी छोटे बच्चे की बात पर गुस्सा करके उसका सर नहीं काट देंगे, जो हम कहते हैं शंकर जी ने बेटे का सर काट दिया तो फिर वो गणेश बन गया। So it was just not matching, but somehow we never uh, questioned it, or if we questioned it, then somebody just said, quiet, this is how it is.
I think क्योंकि Answer भी नहीं था और यही अ, था रबडिन था कि अ, अगर विश्वास है, श्रद्धा है, तो फिर अ, सवाल नहीं है।
Yeah. Hmm. विश्वास है, श्रद्धा है, लेकिन साथ-साथ विवेक भी, विवेक भी तो चाहिए।
हम्म।
आज ठीक है, आज हम
I think मुझे लगता है इसी कारण हमारा विवेक कंटिन्यूअसली मरता गया, क्योंकि जब इन पर सवाल उठाता था तब उसे चुप करवाया गया, तो फिर उसने सवाल उठाने फिर बंद ही किए ना।
यस, लेकिन फिर आप उसका रिजल्ट देखो ना, आज हम अपने रिलीजन को राइट तरीके से अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट क्यों नहीं कर रहे हैं?
हम्म
क्योंकि रिलीजन को हमने अच्छी तरह से समझा ही नहीं। समझा होता या उसको you know carry forward किया होता अपने जीवन में, तो रिलीजन जो बातें सारी सिखा रहा था उसको हम इम्प्लीमेंट भी तो करते। आज हमें आंसर्स ही नहीं मिल रहे थे। आज इतना सारा यूथ क्यों नहीं रिलीजन को अपने जीवन में ले रहा है? और अब तो वो अपने पेरेंट्स को भी कह देते हैं आप करो ये सब।
हम्म
अब तो ये जनरेशन तो रेडी भी नहीं है वैसे ही कि सिर्फ भावना पे ही हम कर लेंगे। आंसर चाहिए, एक्सप्लेनेशन चाहिए।
हम्म
And actually it's very important, क्योंकि शायद आज भी जो सभी भाई बहनें सुन रहे होंगे उनको माइंड में बहुत क्वेश्चन चलेगा, क्योंकि जो इतने सालों से बातें जो सुनी आई थी, या सालों से भी नहीं कहें जन्मों से सुनी आई थी, क्योंकि ये सारी जो हमने एपिक्स पढ़े सुने वो तो द्वापर युग से हम पढ़ रहे हैं, तो अब हम कलयुग के एंड पे हैं। तो एक्चुअली अगर हम देखें आज हर आत्मा 2500 वर्ष से ये हर बात मानती आई है और अब सडनली हमें कुछ और बात पता चलती है।
तो इमीडिएटली सभी नहीं एक्सेप्ट कर पाएंगे, उस पर बहुत क्वेश्चन मार्क उठेंगे और कई बार तो ये भी होगा कि ये ऐसे कैसे कह सकते हैं। Stop, don't accept that, don't accept this, but don't reject anything also.
Hmm.
Just open your mind. हर चीज़ को आज दिन तक सिर्फ सुनकर एक्सेप्ट करते थे, फिर कोई कुछ और कहता था फिर उसको भी सुनकर एक्सेप्ट करते थे। सत्संग मतलब ही हो गया था जाना और you know हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी करना, विच इज़ गुड, रिस्पेक्ट है, भावना है, लेकिन विवेक एंड फिर विवेक के साथ अनुभव।
सिर हिलाना।
सी विवेक से समझेंगे, फिर जीवन में अप्लाई करेंगे, फिर अनुभव होगा। आज सिर्फ एक चीज़ करें, अपने माइंड को ओपन करें, सिर्फ सुने और उस पॉसिबिलिटी को सिर्फ एक्सप्लोर करें, अपने आप से चेकिंग करें कि सचमुच let me put aside everything that I have heard till now. You know it's basically परमात्मा कहता है you need to unlearn, you know clean your slate, have a clean slate and अब सिर्फ एक थॉट क्रिएट करें हर एक आज, देवी देवताएं अगर थे तो कैसे होंगे?
तो कैसे थे? सतयुग कैसा होगा? Definitely you know even मेरे भी मन में बचपन से था।
That's all. Let's just forget everything else. सारी बातें एक सेकंड के लिए किनारा करो, आपको आंसर खुद से मिलेगा, आपको किसी और से आंसर नहीं चाहिए।
हम्म।
देवी देवताएं, सोलह कला संपूर्ण आत्माएं, दिव्य आत्माएं, उनके आज वो नहीं हैं, लेकिन उनकी आज जो मूर्ति बनती है उस मूर्ति के अंदर भी इतनी दिव्यता दिखती है।
हम्म।
क्या वो इतनी दिव्य मूर्ति जो इतनी दिव्य है, आत्मा कितनी दिव्य होगी? तो हमने उनके चरित्र कैसे लिखे हैं? You know this is we need to ask and I think हर एक के पास उसका आंसर होगा कि देवी देवताएं जब थे तो कैसे होंगे, और जब वो थे तो पूरा समाज कैसा होगा, वो युग कैसा होगा, जब राजा ऐसा होगा तो प्रजा कैसी होगी। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. हम आज देख रहे हैं कि एक टीम लीडर अगर वैल्यूज़ पे चलता है या टीम लीडर एक कंपैशनेट लीडर है, पूरी टीम कैसी हो जाती है, हम आज कलयुग के एंड पे भी देख सकते हैं। सतयुग में जब टीम लीडर ऐसा होगा, जब वो राजा होगा जो श्री कृष्ण है, लक्ष्मी नारायण है, पूरा समाज कैसा होगा, उसमें फिर डेविल नहीं हो सकता, वो आत्माएं ही सारी दिव्य है। Explore, open your mind, think about it, फिर देखो क्या आंसर आपको आता है।
हम्म। तभी हमने अपने आप को जस्टिफिकेशन दी ना कि अगर उनमें भी ये सब कुछ था, लेकिन एक्चुअली उसके पीछे भी जब ये लिखी गई, कहीं ना कहीं कुछ कारण होंगे कि वो जो उस वक्त का समाज है उसको कुछ बात, उसको कुछ चाहिए होगा।
यस यस, नहीं, बहुत सिंपल चीज़ दिखानी थी आपको। जैसे द्वापर युग आया तो हमारे अंदर के जो वाइसेस हैं वो आए, और वाइसेस आए मतलब हमने कुछ गलत करना शुरू किया, let's say lust, anger, greed, ये सब आई, जेलसी आई। लेट्स से द्वापर युग आया, भाई भाई में सपोज झगड़ा शुरू हुआ, नो नॉर्मल कॉमन समाज में। अब ये परिवारों को यूनाइट करने के लिए एक एपिक लिखा गया। अब उस एपिक में दिखाना था कि सत्यता की ही विजय होगी फाइनली। अब उसमें एपिक में वो नॉलेज को, उस विजडम को सुनाने के लिए, सब तक पहुंचाने के लिए एक स्टोरी बनाई गई, स्टोरी में हमें कैरेक्टर्स लेने थे, कैरेक्टर हमें लेना है तो हम किसको लेंगे, विच सिंबलाइजेस ट्रुथ, ताकि आप उस कैरेक्टर को कहते ही आपके माइंड में फिर दो डाउट नहीं आएंगे उनकी पर्सनालिटी के बारे।
हम्म। यहाँ ये तो है ही, ये तो अच्छे है, ये अच्छा है, ये बुरा, हाँ।
हाँ ये है एब्सोल्युटली। अब लेकिन उस कैरेक्टर को आपने लिया और ही symbol of truth, symbol of perfection, वो कभी अनजस्ट नहीं होगा दो लोगों के बारे में, एक्सेप्ट कर लिया हमने। लेकिन अब हमें दिखाना है कि उस कैरेक्टर ने सत्यता पर विजय प्राप्त की। एक्चुअली वो कैरेक्टर ने किस पर विजय प्राप्त करनी थी? अपने विकारों पर विजय प्राप्त करनी थी, क्योंकि सिखा तो हम वो ही रहे थे। समाज को क्या सिखाना था कि तुम्हारे अंदर कमज़ोरियां भी हैं, तुम्हारे अंदर गुण भी हैं, लेकिन अपनी कमज़ोरी को विजय नहीं प्राप्त होने दो, अपनी विशेषताओं को, गुणों को, अपने विकारों पर विजय प्राप्त करो, स्वराज्य अधिकारी बनो। अब इसको दिखाएंगे कैसे?
अच्छा, तभी तो अब ये होता है कि तुम्हारे अंदर ही सुर है, असुर भी है।
एब्सोल्युटली, तुम्हारे अंदर ही सुर है और असुर है, मतलब मेरे अंदर ही प्योरिटी भी है, लस्ट भी है, पीस भी है, एंगर भी है, ब्लिस भी है तो हर्ट भी है, कंटेंटमेंट भी है तो जेलसी भी है, लव भी है तो अटैचमेंट भी है। अब युद्ध मुझे किसके बीच दिखाना था? मुझे दिखाना था ओरिजिनल क्वालिटीज़ और वाइसेस के बीच, और ये मैसेज देना था कि चाहे कुछ भी हो जाए, परिस्थिति चाहे कितनी भी बड़ी हो, ये जो आपकी क्वालिटीज़ हैं ये हमेशा आपके वाइसेस के ऊपर विजय प्राप्त करेंगी। And most important, this is the way to live.
Hmm.
Always live with your qualities, don't live with your vices.
Let your qualities win, है ना, है ना, Win.
Win, absolutely, let them win. Yes, तो अब हमें ये स्टोरी दिखानी है कि लेट योर क्वालिटीज़ विन। अंदर का युद्ध कैसे दिखाएंगे?
हम्म।
Now we need to understand this कि देवी देवताओं ने युद्ध नहीं की, लेकिन जिन आत्माओं ने अंदर की युद्ध में विजय प्राप्त की वो देवी देवताएं हैं। सी, देवी देवताएं कौन हैं? वो आत्माएं हैं जिन्होंने वो संपूर्णता, वो परफेक्शन थी उनके अंदर। वो परफेक्शन कैसे अचीव की? By winning over their vices. लेकिन उसको समझाएंगे कैसे सबको? So you make a little presentation, it because it's the easiest way to understand. It's आज भी, आज भी कलयुग के एंड पे भी हमें कोई भी मैसेज देना है, आज सोशल मैसेज देना है आपको, तो कैसे सोशल मैसेज जाता है? Let's say dowry death, girl abortion, कितने आज सोशल मैसेजेस हैं। सबसे बेस्ट तरीका कैसे होता है जब वो सोशल मैसेज आता है? कोई उसको एक सीरियल के रूप में बनाता है, कोई उसको एक छोटी सी 2 मिनट डॉक्यूमेंट्री फिल्म के रूप में बनाता है, उसमें कोई कैरेक्टर्स होते हैं।
कैरेक्टर।
जैसे ही आप वो फिल्म देख लेते हो आपको वो मैसेज याद हो जाता है। अगर आप सिर्फ मैसेज कोई बोलता जाए सीधा सीधा या बड़े बड़े होर्डिंग्स लगे, लोग ध्यान नहीं रखते, लेकिन एक फिल्म के रूप में आ गया। अच्छा, उस फिल्म में भी आज भी आप देखो, आप कोई अच्छा सा एक्टर ले लेते हो, हाँ, आप कोई ऑर्डिनरी एक्टर लेते हो जिसको कोई नहीं जानते तो वो फिल्म की उतना ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं क्रिएट होता, इंडोर्स कर रहा है।
जिसे हम कहते हैं एंडोर्स कर रहा है। या
अच्छा, इंडोर्स भी आप किससे करवाओगे?
हम्म।
जिसने अपने जीवन में उन वैल्यूज़ को धारण किया हुआ है। अगर कोई एक्टर आज वेजिटेरियनिज्म को इंडोर्स कर रहा है तो वो अपने जीवन में वेजिटेरियन होगा।
हम्म।
अगर कोई एक्टर आज इंडोर्स कर रहा है कि से नो टू ड्रग्स, तो वो अपने जीवन में, तो जैसे ही वो एक्टर जो अपनी जीवन शैली भी वैसे जी रहा है वो इसको इंडोर्स करता है, that's it, the message reaches to the whole country और probably to the whole world. One minute you see that actor speaking that, and many, many mindsets change, and people say, okay, from today I give up smoking, or I give up alcohol, or I donate blood. Everything, it's making an impact. आज भी हम वही मेथड यूज़ कर रहे हैं एंड वी आर सीइंग कि वो रिजल्ट क्रिएट होता है। तो द्वापर में भी वही तरीका यूज़ किया गया था कि मैसेज कैसे देना है, सोशल मैसेज देना है, स्टोरी के रूप में देना है, एंड इंडोर्स किससे करवाना है, जिन्होंने अपने जीवन में उन वैल्यूज़ के ऊपर जीवन को जिया था। एपिक्स बन गए और अभी तक वो अपना मैसेज दे रहे हैं। इट्स वर्किंग. बट कहीं ना कहीं हम उस बात को भूल गए और हमें लगा कि वो जो एपिक है वो ही रियलिटी में हुआ था।
हम्म।
दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. इस सृष्टि पर सतयुग के अंदर श्री राधे श्री कृष्ण होकर गए हैं, श्री लक्ष्मी श्री नारायण होकर गए हैं, त्रेता युग आया श्री राम श्री सीता होकर गए हैं, एब्सोल्युटली होकर गए हैं, लेकिन श्री राम श्री सीता के साथ रावण नहीं होकर गया है। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. लेकिन श्री राम और सीता को लेकर फिर जो हमने पूरा इतना सुंदर एपिक लिखा, उसमें हमने बहुत सारे मैसेजेस दे दिए। भाई भाई कैसे होने चाहिए, बेटा कैसा होना चाहिए, राजा कैसा होना चाहिए, पत्नी कैसी होनी चाहिए, पति कैसा होना चाहिए।
राजा कैसा होना चाहिए?
फिर हमने लव कुश दिखाए तो बच्चे कैसे होने चाहिए, और रावण का कैरेक्टर क्यों इंट्रोड्यूस किया कि वाइसेस अगर आएंगे तो इतनी पावरफुल आत्मा को भी वाइसेस कैसे कोलैप्स करते हैं।
युद्ध।
सी सीता का दिखाया ना एक छोटी सी अट्रैक्शन, क्या मैसेज दे रहे थे, तो उन्होंने ये दिखाया कि वो पावरफुल आत्माएं अगर छोटी सी अट्रैक्शन पे आएगी तो वो ये हो जाएंगे। लेकिन जब श्री राम श्री सीता एक्चुअली त्रेता युग में थे तब उनको कोई अट्रैक्शन नहीं आई थी जिनकी वजह से वो रावण आया and all that had to happen और वो रो रहे हैं और युद्ध कर रहे हैं।
हम्म।
This we need to understand. Shri Radhe Shri Krishna थे, लेकिन श्री कृष्ण की सोलह हजार रानियाँ नहीं थी।
हम्म।
श्री कृष्ण मटका नहीं फोड़ता था, मक्खन नहीं चुराता था, देवी देवता ये सब नहीं कर सकते हैं। श्री कृष्ण का कंस के साथ कुछ नहीं था क्योंकि कंस ही नहीं था, लेकिन श्री कृष्ण वो परफेक्ट बीइंग है,
कंस एक्चुअली कोई रियल कैरेक्टर हुआ ही नहीं, था ही नहीं, रावण भी नहीं था,
हुआ ही नहीं, नहीं, नहीं था। रावण कंस ये वो हमारे असुर हैं।
क्रिएटेड है। हम्म।
सी हमें दिखाना है सुर की असुर पर विजय।
देवताओं की असुरों पर विजय मतलब दिव्य गुणों की आसुरी शक्तियों पर विजय जो अंदर है। So beautifully it was presented and it served its purpose of giving such a powerful message, जो मैसेज आज भी, आज भी जितने पॉपुलर सीरियल हुआ तो रामायण, महाभारत, आज भी 2500 वर्ष के बाद भी वो इतना पावरफुल इम्पैक्ट क्रिएट करते हैं। आज भी जो एक्टर उस कैरेक्टर को प्ले करता है वो कैरेक्टर नहीं है, लेकिन आज भी उसका इम्पैक्ट इतना है, तो द्वापर युग में उसका इम्पैक्ट कितना हुआ होगा।
उसकी पूजा करते हैं।
लेकिन टू रिमेंबर कि वो कैरेक्टर्स को लेकर वो एपिक बनाकर एक सोशल मैसेज जो उस समय की सोसाइटी के लिए चाहिए था, जो आज भी एप्लीकेबल है। लेकिन हमने थोड़ी सी सिर्फ छोटा सा जी चीज़ हम भूल गए, हमने सोचा ये ही रियल थी, ये हुआ।
ये हुआ।
हमने एक एपिक, एक स्टोरी को हिस्ट्री मान लिया कि ये ही हुआ, एज इट इज़ ये हुआ, एज इट इज़ ये नहीं हुआ, एज इट इज़ ये कैरेक्टर्स थे जो देवी देवताओं के थे, बाकी जो सारा बनाया गया वो to give the message. This if we are able to little separate, we'll be able to understand देवी देवताएं as they are supposed to be. नहीं तो हम ही आज उनकी बहुत ग्लानि करते हैं।
हम्म।
हम कहते हैं हम उनसे प्यार करते हैं, लेकिन फिर हम उनकी ग्लानि भी कितनी करते हैं ऐसी चीज़ें बोलकर।
इट बिकम्स लाइक अगर हम अभी का देखते हैं कि श्री ये शिरडी के साईं बाबा होकर गए, ठीक है, नाइनटीन एटीन में ही लेफ्ट हिज बॉडी।
यस, एब्सोल्युटली।
अब अ, हमें जो कुछ अ, जो अब हम लिखते, अब इतने सीरियल उनके बन रहे हैं जो आज के जीवन से जुड़ी हुई उनकी चीज़ों को, मतलब जो लोग जैसा भी क्रिएट करते हैं, उसमें अब अ, जो भी हो, जो भी दिखाया जाए, that will be a fiction, that will be a story.
Hmm. Hmm. Yeah. Hmm. Hmm. It will be a mixture of both.
हाँ, mixture उनका कैरेक्टर लिया हुआ,
It will be a mixture of both. उनका कैरेक्टर, कुछ कुछ उनके जीवन से ले हुई बातें और कुछ कुछ वो मैसेज जो देना है, क्योंकि उन्होंने जो मैसेज दिया ट्रुथ का, पीस का, वो मैसेज देने के लिए साथ में कुछ कुछ चीज़ें क्रिएट होती हैं।
जुड़ी हुई चीज़। हम्म। हम्म। और फिर हम ये सोच लें आज के कुछ साल बाद या अभी भी कि ये हुआ ही है, you know, उस टाइम पे ही ये हुआ या अभी भी ये हो रहा है।
यस, एग्जैक्टली। अब जो आपने कहा शिरडी साईं बाबा, वो क्योंकि सौ साल पहले की बात है, उसमें अभी इतनी मिक्सचरिटी नहीं है, अभी भी वो जो सोर्स है ऑथेंटिक है।
हाँ।
लेकिन अगर आप इसी बात को, अगर आप शिरडी साईं बाबा को पच्चीस सौ वर्ष के बाद बनाइए अब, तो तब तक क्या हो जाएगा?
हम्म।
तब तक तो फिर बहुत सारी चीज़ें मिक्स हो जाएंगी। तो this is something we need to understand कि येस वो थे, येस उनके साथ उनकी क्वालिटीज़ थी, कुछ सारी बातें थी, लेकिन उनके साथ नेगेटिविटी नहीं थी। सतयुग में, सतयुग और त्रेता युग में नेगेटिविटी नहीं थी। वो हमने द्वापर युग में सिर्फ समाज को थमाने के लिए, समाज जो बिखर रहा था,
एक्चुअली और अब ये भी हुआ कि द्वापर में देवी देवता रहे ही नहीं ना, वी हैड देवी देवता से चेंज हो चुके, हो चुके थे।
नहीं द्वापर युग में कैसे देवी देवताएं होंगे? एब्सोल्युटली।
तो इसका मतलब ये हुआ कि द्वापर में देवी देवता नहीं है,
सी, देवी देवता नहीं है मतलब उस दिव्य, उस दिव्य रूप में नहीं है।
देवी देवता जीवन उसमें नहीं है,
See, we have to see this as a journey. Take one soul, ठीक है, एक आत्मा है, परम धाम से सृष्टि पर आती है, फ्रेश और परफेक्ट है। जब वो इस धरती पर आती है वो फर्स्ट युग है, सतयुग है, आत्मा परफेक्ट, शरीर परफेक्ट। सपोज इनको हम कहें श्री कृष्ण है, फर्स्ट प्रिंस ऑफ सतयुग। अब वो आत्मा शरीर छोड़ेंगी डेढ़ सौ वर्ष के बाद, दूसरा लेंगी, वही आत्मा फिर छोड़ेंगी, फिर लेंगी। It's the journey of the soul. हाँ, शरीर चेंज हो रहा है, आत्मा वही है, वही आत्मा है। अब जैसे आत्मा शरीर छोड़ती है, दूसरा लेती है, छोड़ती है, दूसरा लेती है, उसकी प्योरिटी में थोड़ा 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 फर्क आने लगता है, कलाएं कम होती है।
वो जो कलाएं कम हो रही हैं।
जो आत्मा है सतयुग में, वही आत्मा त्रेता में भी है, क्योंकि एक आत्मा जब इस सृष्टि पर आ जाती है तो फिर ऊपर नहीं जाती है वापस।
हम्म।
ये परमात्मा ने बताया है, once on the stage, on the stage, till everyone is on the stage. इसीलिए पॉपुलेशन हमेशा बढ़ती है।
और शरीर में ही होगी। कई बार कहते हैं ना कि आ, वो नहीं होते हैं।
हाँ, पशु में, दूसरे योनि में नहीं।
हाँ हाँ,
परमात्मा ने हमेशा कहा कि मनुष्य आत्मा हमेशा मनुष्य चोला छोड़ मनुष्य चोला ही लेगी,
नहीं ये भी, और कई बार कहते हैं कि वो शरीर ही नहीं ले रहे, वो ऐसे ही है, प्रोटेक्ट कर रहे हैं या जो कुछ भी है, शरीर लेंगे ना।
नहीं, शरीर लेगी वो सभी। जो इतनी श्रे देखो, जो आत्मा शरीर नहीं लेती है, अभी भी जो हम सुनते हैं, वो वो आत्माएँ होते हैं जिनके कुछ बहुत ऐसे कर्म होते हैं जिनकी वजह से वो शरीर नहीं ले पाते हैं, you know all those things. लेकिन जो इतनी दिव्य आत्माएँ हैं, क्योंकि शरीर के बिना का जीवन आत्मा के लिए सृष्टि पर बहुत अच्छा नहीं है, आप एक्सप्रेस नहीं कर सकते, you know you are just there. तो जो इतनी दिव्य आत्माएँ हैं उनको तो तुरंत शरीर मिलेगा, क्योंकि वो बस एक शरीर छोड़ेंगे और दूसरा लेंगे। और परमात्मा ने इतने सुंदर रीति से दिखाया है कि उस आत्मा को एकदम क्लियर होगा, you know, कि अभी मैं ये कॉस्ट्यूम छोड़ रहा हूँ और मेरा वो दूसरा कॉस्ट्यूम तो रेडी, क्योंकि हम हंड्रेड परसेंट सोल कॉन्शियस होंगे।
हम्म।
You know, right now it's so difficult to even conceptualize what would be hundred percent soul conscious. We just have to see कि I am absolutely aware. It's like जितनी अवेयरनेस हमें रोज़ अपनी ड्रेस की होती है, उतनी अवेयरनेस हमें इस शरीर की होगी कि अभी ये ड्रेस पहनी है, शाम को दूसरी ड्रेस पहननी है।
हम्म।
जितनी अवेयरनेस हमें अपने इस ड्रेस की होती है ना, आत्मा को शरीर की होगी। और उस आत्मा को बिल्कुल थोड़ा भी कुछ नहीं लगेगा, वो फीलिंग नहीं आएगी या दर्द नहीं होगा उसको भी, बिल्कुल ऐसी फीलिंग आएगी कि पुरानी ड्रेस छोड़ी क्योंकि बस अभी हो गया उसका काम पूरा।
छोड़ने में, हाँ।
एंड तब अटैचमेंट नहीं होगी ना परिवार से, प्यार होगा, अटैचमेंट नहीं होगी। तो डेढ़ सौ वर्ष की आयु जब रीच करेंगे, सब कुछ हैंड ओवर कर देंगे अपने बच्चों को सब कुछ, and it will be very clear कि now time to change costume willingly.
हम्म।
इसीलिए आज भी देखो कितने लोग कहते हैं कि डेथ को सेलिब्रेट करो।
हम्म।
क्या कॉन्सेप्ट है वो? क्योंकि you are just changing from one costume to another.
कितने सन्यासियों और साधुओं के लिए कहते हैं कि उन्होंने, you know अपने अपने आप चुना मृत्यु का दिन और सोचा कि अब मैं छोड़ रहा हूँ।
Yes, अपनी से। Yes, क्योंकि क्योंकि अभी भी अभी भी आप देखो कुछ आपको ऐसे लोग मिलेंगे जिनको फीलिंग आ जाएगी कि आज हमें जाना है या आज कल में you know and they will be able to tell everybody what they have to say and then they will leave very peacefully. It's a sign of a good pure soul.
हम्म।
जो ऐसे पवित्र आत्मा होती है उसको अपनी टचिंग हो जाती है कि अब टाइम पूरा हुआ। कौन लोग नहीं छोड़ पाते हैं इजीली? जिनका बहुत खिंचाव होता है, बहुत खिंचाव होता है, जिन्होंने अपना सब कुछ समेट दिया होता है अच्छी तरह से और सिर्फ परिवार से नहीं अपने शरीर से भी डिटैच्ड होते हैं।
अटैचमेंट।
They are very ready to leave and they will be able to leave willingly. जब कलयुग में ये हो सकता है तो सतयुग में कैसा होता होगा? सी, कलयुग में जो सतयुग में था उसके एकदम बहुत स्लाइट ट्रेस हमें अभी भी दिखाई देती है। जब वो ओरिजिनल रूप में होगी तो कैसा होगा? तो वो जो आत्मा थी उसने फिर शरीर छोड़ा, दूसरा लिया, छोड़ा, सृष्टि पर रही। वही आत्मा त्रेता में भी है और वही आत्मा द्वापर में भी है।
हम्म।
शरीर वो नहीं है ना, नाम वो नहीं है, रिमेम्बरेंस तो रहेगी।
रिमेम्बरेंस भी नहीं है। नहीं, बट कॉन्शियस रिमेम्बरेंस।
सी कॉन्शियस रिमेम्बरेंस नहीं, लेकिन मेमोरी रिकॉर्ड में तो सब कुछ आएगा ना।
हाँ।
बेसिकली परमात्मा कहता है इस आत्मा के अंदर पूरे साइकिल का रिकॉर्ड होता है आपके पास।
हम्म।
आज देखो हमें कितने आत्माएँ दिखते हैं जिनको भविष्य दिखता है, राइट? अब जिस आत्मा ने इतने हजार वर्ष आगे का भविष्य प्रेडिक्ट कर दिया, कैसे प्रेडिक्ट कर दिया? वो आत्मा आगे का देख सकती थी। आगे का वो इसलिए देख सकती है क्योंकि उसके अंदर ऑलरेडी आगे की record, it's like a CD. We really if you need to understand this, it's a CD जिसमें पूरे साइकिल का रिकॉर्डिंग ऑलरेडी है, लेकिन जैसे जैसे आप उस युग में या उस जन्म में आएंगे वो वाला गाना बजेगा, बाकी गाने नहीं बजेंगे।
हम्म, वो वाला जीवन
You know, मतलब आपका वो वाला रोल जो कहेंगे कि इमर्ज होता है। जैसे अभी आप कनुप्रिया, लेकिन ये कनुप्रिया जो ये रोल प्ले करने वाली है ये उस सीडी में ऑलरेडी रिकॉर्डेड है। जो हम ये कंफ्यूज होते हैं ना, प्री डेस्टिन्ड भी है और डेस्टिनी भी क्रिएट कर रहे हैं, सब कुछ प्री डेस्टिन्ड है। यस, सब कुछ प्री डेस्टिन्ड है। आत्मा के अंदर उसका पूरा रोल रिकॉर्डेड है, लेकिन पता नहीं है, मालूम नहीं है।
तय है। हम्म।
जैसे जैसे आप उस समय पर पहुंचते हैं आपका वो वाला रोल इमर्ज होता है, लेकिन आपको फीलिंग ये आएगी कि जो आप कर रहे हैं वो होता जा रहा है, because it will happen that way.
रोज।
तो वो आत्मा द्वापर में आएगी, वही आत्मा आगे भी चल रही है। द्वापर युग में अगर आप उसी आत्मा को देखें, आत्मा है अभी भी प्योर है, ऐसे नहीं कि वो आत्मा, लेकिन अब उसकी प्योरिटी में थोड़ी सी कमी आ गई है, शरीर थोड़ा सा ऑर्डिनरी हो गया, अब उसको वो वाला उतना सुंदर शरीर नहीं मिलेगा जो सतयुग त्रेता युग के अंदर था। अब ये आत्मा क्या कैसा रोल प्ले करेगी? ये आत्मा अब कोई राजा बनेगी द्वापर युग का।
हम्म, इट विल नॉट, अब देवी देवता नहीं रहे ना, बिकॉज आपकी दिव्यता जो है थोड़ी कमी आई है।
दिव्यता में थोड़ी कमी आ गई।
हाँ।
सतयुग त्रेता और द्वापर में जो परमात्मा एक बहुत बड़ा डिफरेंस हमें समझाते हैं कि सतयुग और त्रेता युग में जो राजा होगा वो ही रिलीजन भी होगा।
You know, आप देवी देवताओं को अगर देखो कोई भी चित्र में तो उनको दो ताज दिखाते हैं, एक रतन जड़ित ताज जो crown of the ruling power और एक लाइट का ताज पीछे। हर देवी देवता के पीछे ये दिखाते हैं, इसको कहते हैं डबल ताज। ये रूलर भी थे लेकिन ये रिलीजन भी थे, मतलब ये प्योर भी थे, धर्म भी थे। द्वापर युग में आने के बाद जो ये दो ताज हैं ये अलग-अलग हो जाते हैं। द्वापर युग में जो राजाएं हैं उनको सिंगल ताज दिखाते हैं, रतन जड़ित, क्राउन ऑफ रूलिंग पावर, और जो वाइट लाइट का ताज है वो धर्म स्थापकों और सन्यासियों के पीछे दिखाते हैं।
तो अब ये द्वैत हो गया।
अब ये द्वैत हो गया ना, आपका रिलीजन और आपकी रूलिंग पावर सेपरेट हो गई, धर्म और राज्य ये सेपरेट हो गया।
अच्छा। हम्म।
सतयुग त्रेता में जो राज्य करता है वो ही धर्म भी फॉलो करता है।
हम्म।
अब ये जो राजा है इसको धर्म की हेल्प लेनी पड़ेगी क्योंकि इसके अंदर अब वो प्योरिटी नहीं होगी।
हम्म।
तब जो द्वापर युग से राजा आएंगे उनको राय भी लेनी पड़ेगी, उनको you know spirituality, religion इसकी हेल्प भी चाहिए होगी क्योंकि उनकी अपनी जो प्योरिटी होगी उसमें वो पावर नहीं रहेगी।
ओके।
सतयुग त्रेता में वो किसी से राय नहीं लेंगे और उनके पास they are complete.
उनको ज़रूरत नहीं, they are complete. I think great. <laughs> ये एक अ, नया एस्पेक्ट हमारे अपने ही, जिसको हम बार-बार कह रहे हैं कि स्वदर्शन चक्र अगर अपना देखते हैं तो कितनी सारी चीज़ें समझ में आती हैं।
Yeah.
हर बार की तरह बात यही है सिस्टर शिवानी कि अ, जैसा आपने कहा कि तर्क की कसौटी पर देखें, मन को देखें कि क्या उसे ये समझ में आ रहा है, और उसके बाद फिर अनुभव अपना।
Absolutely.
Thank you so much. Om Shanti.
Om Shanti.
जैसा कि सिस्टर शिवानी ने कहा, थोड़ी देर के लिए ये सोच के देखें कि वो युग होगा कैसे, और, अ, मुझे लगता है कि ये युग जो आज हमारे सामने आया है सतयुग का, वैसा ही युग वो होना चाहिए। हाँ, लेकिन जैसे जैसे वक्त बदला और अद्वैत से द्वैत वाली बात वो भी समझ में आई कि जब रिलीजन और जो राज्य है वो अलग-अलग हुआ, वहाँ फिर दो मत चलने शुरू हो जाएंगे। आगे क्या होगा, ये कहानी काफ़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि ये मेरी अपनी कहानी है। मन में ज़रूर कोई ना कोई बात उठ रही होगी, सवाल होंगे। आपका स्वागत, आप हमें ईमेल पर या फिर फ़ोन पर संपर्क कर सकते हैं।
If you wish to discuss your problem or have a question to ask or want to know your nearest Rajyoga Meditation Center, call us on 09999 744 555.
Awakening with Brahma Kumaris में आज इतना ही। आगे फिर मुलाकात करेंगे। ओम शांति।
Om Shanti Om. I'm a peaceful soul. Om Shanti Om. I'm a peaceful soul. ये ध्वनि मंगल ध्वनि।
Om Shanti Om. This sound is a sacred sound. Om Shanti Om. Om Shanti Om. I'm a peaceful soul. Om Shanti. Om.